जेहिं दोस्तों स्वागत थे आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए हाँ पर हिंदी साहित के बहुत ही महत्तपुन कॉस्चन आंसर तो वीडियो को पूरा अबस्ट से देखना है अगर आप चैनल पर पहली बारा हैं तो चैनल को सस्क्राइब करनें बेल आइकन दबाएं ओल पर किलिक करें ताकि औल वीडियो की जानकारी आप कि नमबर एक का आपका जो सही आंसर है बहे आपका यहाँ पर विकल्प नमबर आपका यहाँ पर जो चार दिया गया है बाबु गुलाब राइट आंसर है बाबु गुलाब राइट आंसर है बिल्कुल सही अंगला कॉस्चन यहाँ पर देख लेते हैं क्या है आपका अंगला कॉस्चन घनानंद को साक्षात रसमूर्थी किसने माना है तो बताइए घनानंद को साक्षात रसमूर्थी जो माना है बहे किसने माना है तो चार विकल्प आपके यहां पर दियेगा है महत्तपूर्ण कॉस्चन है आपका यहां पर और इसका जो सही आ आंसर है विकल्प नमबर तीन राइट आंसर है कॉस्चिन नमबर आपका चार पूंचा है ग्यारा वर्स का समय कहानी के लेखक हैं यह कहानी के लेखक कौन है यह आपके लिए यहां पर बताना है तो ग्यारा वर्स का समय जो कहानी है इसके जो लेखक हैं वह कौन है चार विक बर्मा की रचिना बताने question number 5 में कौन सी इनकी रचिना है तो आपके यहाँ पर सही answer है question number 5 का आपका right answer है गड़ कुंधार आपका विकल्प number 1 सही answer होगा विकल्प number 1 right answer बिल्कुल सही अंगला question क्या पूँचा है question number 6 आपसे यहाँ पर पूँचा है मारेसी मोही कुठाओ के कुठाओ के लेखक कौन है तो इसके लेखक जो हैं बालकिष्ण भट्टे हैं चंदर सर्मा गुलेरी हैं वदाय संकर भट्टे हैं रमबरक्ष ब्यानी पुरी हैं आपके यहाँ पर सही आंसर है चंदर धर सर्मा गुलेरी यानिकी विकल्टần दो आपके यहाँ पर सही है Q7 आप से पूँचा है भारते हैं तो समगर की संपादक है तो इसके जो संपादक है Q7 में बताना है कौन है इसके संपादक है तो Q7 का आपका जो सही अंसर है आपका यहाँ पर हैमंत सर्मा यानि की विकल्ब नंबर 3 आपका राइट अंसर होगा question number 8 आप से पूँचा चिंतावणी भाग चार की संपादक हैं तो इसके जो संपादक हैं बहे कौन है question number 8 में आपके लिए बताना है तो question number 8 का right answer आपका क्या होगा तो आपका यहाँ पर सही answer है आपका यहाँ पर आपका यहाँ पर आपका जो सही answer है विखल्प number 1 होगा right answer कोसम चतुरवेदी तथा ओम पिरकास से हैं आपका विखल्प number 1 right answer यहाँ पर है question number 9 है रस्मी लोग की रचेता कौन है माखलाल चतुरवेदी नांगर जोन रामधारी सहें दिनकर या हरी बंसर है बच्चे तो question number 9 का जो सही answer है आपका भै आपका यहाँ पर रामधारी सहें दिनकर यानि की विखल्प number 3 आपका यहाँ पर right answer है विखल्प number 3 जिनों ने बताया है उनका सही answer है question number 10 आप से पूँचा है अग्ये द्वारा संपाद चार सब्तकों में तीन कवित्री जो है अभी संकले थें तो कौन है भै तीन कवित्री यह आपके लिए यहाँ पर question number 10 में बताना है 10 का right answer बताये चार विखल्प आप यहाँ पर दिये गए हैं और आपका यहाँ पर जो सही answer है भै क्या है तो आपका यहाँ पर right answer बिलकुल सही right answer होगा आपका विखल्प number 2 की सकुन तला माथोर कीरती चोधरी और समन राजी तो विखल्प number 2 right answer है अंगला question इन में से सबसे पुरानी कहानी कौन सी है पुरानी कहानी बताना है आपके लिए पुरानी कहानी इन में से जो है विखल्प number 1 आदुने काल को गद्दकाल नम किसे ने दिया है Question number 12 में आपके लिए बताना है Q21 का आपका सही आंसर है आपकाहएं आपका है राम चन सुक़त नम्बर एक आपका पीख्षा खुसरों का ध्यान बोलचाल की भासा की ओर अधेक था यह किसने कहा गिरेशन या मिसर बंदू हजार परचाद दुबेदी या सुकल तो कबीर क्या पेक्षा खुसरों का ध्यान बोल चाल की भासा की और अधिक था तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा क्या है सही आंसर सुकल यानि कि विकल्प नंबर आपका चार यहाँ पर राइट आंसर है सुकल आपका राइट आंसर हैं अगला कॉस्चन है त encryption की रचिना नहीं है नहीं है नहीं बताने आपके लिए तो बेरागज संदीपनी कृष्ण गीतावली घन्मान चरिट या परवत गया है जाईसी पहले कभी है सूफी बाद में किसका कथन है यह कथन आपका कई बार पूचा जा चुका कथन है यहाँ पर की जाईसी पहले कभी है सूफी बाद में इस कथन किसका है तो आपका यहाँ पर सही आंसर यहाँ पर जो होगा विजय देव नारायन साही आपका विक के करतब में कहें नहीं जात एक रचिनाकार है इसके इस पंती की रचिनाकार आपके लिए यहाँ पर बताना है इस पंती की रचिनाकार कौन है सूर्दास नंददास कृष्णदास या चतरभजदास तो आपके यहाँ पर सही आंसर होगा यहाँ पर चतरभजदास तो विकल् question number यहां पर जो अंगला दिया है रीती मुक्त कवीता की विसेष्था क्या है यह आपके लिए बताना है रीती मुक्त कवीता की विसेष्था आपका यहां पर right answer है क्या है स्वचंदता बाद यानिके विकल नंबर एक आपका सही answer यहां पर होगा अंगला question एकांत संगीत की रचनाकार है एकांत संगीत की रचनाकार सिरी धरपाटक है बच्चन है या रामिस्वर सुकल अंचल या मादेवी बर्मा तो यहां पर एकांत संगीत के जो रचनाकार है वह कौन है तो आपका यहां पर सही answer होगा क्या है बच्चन विकल्प नमबर आपका 2 यहां पर राइट आंसर है अंगला question क्या पूँचा है दुखेनी बाला के लेखक है दुखेनी बाला के लेखक कौन है सिरी नवास या रादा कृष्णदास या कि सोरी लाल गोष्वामी या प्रितापनाराय मिस्र तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्या है रादा कृष्णे दास आपका यहाँ पर सही आंसर होगा अंगला कॉस्चन क्या पूचा क्या है प्रियम चंद्र का कहानी संग्रय नहीं है नहीं बताना है तो नहीं में आपका यहाँ पर कौन सा राइट आंसर है तो प्रियमचंद्र जी का जो कहानी संग्राय नहीं है वह कौन rash नहीं है तो आपका यहाँ पर सही answer है क्या है right answer? महबबत की राहे महबबत की राहे विकल्ड नमबर आपका 3 यहाँ पर right answer है अंगल्या question क्या पूच्चा है रेणू का कहानी संग्राय नहीं है तो आप कहानी संग्राय नहीं है तो आप कहानी संग्राय नहीं है तो आप कहानी संग्राय नहीं है तो आपका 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 संग्राय हैं यह आपके लिए बताना है तो आपका सही आंसर है थ्याग पत त्याग पत आपके हैं पर विकल्प नबरगा राइट आंसर यहाँ पर होगा अंगला कास्चिन क्या पहुझा है बंबई कि मजदूर संगटन के लेख लेकर के से हां पर है पूँचा गया है, स्वादेश दीपक की रचिना है, कौन सी है, तो स्वादेश दीपक की रचिना जो है आदे अधूरे या कभीरा खड़ा बजार में, या बकरी या कोट मार्सल, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है कोट मार्सल, यह स्वादेश दीपक की रचिना है, अंगल अंगला question है फूलों का कुरता कहानी है का या पर आपकी तो आपका आपका सही आंसर यहां पर है अंगला question है रामचन सबस्टिक नंब्ध किस पत्रिका में प्रिकासित होए है तो कौनसी पत्रिका में इण निबंध प्रिकासित हुए सरस्वती में, नांगरी प्रचान्णी में, सुधा में, या हितवानी में, तो आपका सही आंसर होगा, नांगरी प्रचान्णी, आपका यहाँ पर विकल्प नंबर दो, यहाँ पर क्या है, राइट आंसर है, विकल्प नंबर दो, बिल्कुल सही, अंगला कॉस्चिन क्या पर सही आंसर है यहां पर आपका जो सही आंसर है रगु राजसें आपका यहां पर सही आंसर है रगु राजसें जिन्हों ने बताया है उनका यहां पर सही आंसर है सागर मुद्रा रचिना है तो सागर मुद्रा यह रचिना किसकी है गिर्जा कुमार मातोर धर्मिबीर भारत तो यहाँ पर सागर मुद्रा बताना है सागर मुद्रा इरचना किसकी है तो आपक इहाँ पर सही अंसर होगा क्या होगा righ answer अग्य आपका विकल्प number 3 यहाँ पर रight answer है अंगला question क्या है रीतิ काल को गुंडेपन और सोहद्यपन की हरकत कहेकर जो है किसने पुकारा है इसको रीतिकाल को गुंडिपन और स्वाइदिपन की हरकत कहेकर किसने पुकारा है आचार सुकले रामकुमार बर्मा डाक्टर नगेंद्र डाक्टर भगीरत भागरत मैसर तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा तो आपका सही आंसर है महत्वपोर्ण पूच्छन पूच्छा क्या है और आप कह यहां पर जो सही answer होगा वै होगा आप कह यहां पर घना रंग रंग दवे आप कह यहां पर सही answer है आंगला कॉस्टिन की पूंचा गया है निमनमियसिक इसने दोहा कोस में सिद्धों की दोहों को संकलिट किया है सुरकांतर पाथे निराला ने पुरबूद चंद बागची या बेंडल या हरपिरसाथ सास्त्री तो आपके हैं पर सही आंसर है तो विकल नबर आपका भी राइ राइट anser होगा गीत गाने दो कवीता की रचनकार कौन है पंत धैं सरिधरपाथक नराला या भवानी प्रशाद मैस्ट गीत गाने दो मुझे कवीता के जो रचनकार वहे तो आपका राइट आंसर है नराला यानिक विकल्ब नमबर तीन आपके यहां पर right answer है अंगला question क्या पूँचा है अयास प्रेतों का विद्रोए सीरसक लेख किस पत्रिकावे प्रकासित हुआ था तो कौन सी पत्रिकावे प्रकासित हुआ था धर्मयोग में सरीका में हंस में संचेतना में तो आपका यहाँ पर सही answer है, यहाँ पर धर्मयोग आपका right answer है, क्या है right answer? धर्मयोग आपका सही answer है, बिल्कुल सही अंगला question क्यों बढ़ते हैं, बिरह तथा पंथिनी, रचिना किसकी है? यह रचिना आपके लिए यहाँ पर बताना है, तो आपका यहाँ पर जो सही answer है, क्या है राइट आंसर बिरह तथा पंथनी रचना किसकी है तो आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा सरी बिहाग है यहाँ पर बिहाग तथा पंथनी यह रचना किसकी समित्रा कुमारी सिनहा आपका यहाँ पर सही आंसर होगा अंगला कॉस्चन क्या पूँचा क्या है तो देख लेते हैं यहाँ पर किसे लोक जीवन का जासूस कहा जाता है लोक जीवन का जासूस कहा जाता है मुक्ति बोध अग्गे धूमिल एकुन नारायन को तो लोक जीवन का जासूस जो कहा जाता है वह मुक्ति बोध को कहा जाता है किसको मुक्ति बोध आपका यहाँ पर सही आंसर है मुक्ति बोध जिनों ने बताया है उनका सही आंसर यहाँ पर होगा अंगला कॉस्चन क्या पूछा क्या है यहाँ पर देखिए अंगला कॉश्यों है कि सुंगनी साहू घराने में किसे कभी का जन्म हुआ था यह आपके लिए बताने तो यहाँ पर आपका सही आंसर जो है टिक लगा ही यहाँ पर निसान लगा है पिरसाद आपके यहाँ पर सही आंसर है पर सही answer है अंगला question क्या है यहाँ पर कौंकली भासा किस लिपी में लिखी जाती है यह आपके लिए बताने कौंकली भासा जो है किस लिपी में लिखी जाती है तो आपके यहाँ पर लहंदा या नांगरी गुरुमुखी या अंसारदा तो आपके यहाँ पर सही answer क्या है ना दुनिया या चंदर कांता तो आप कहें आप जो सही आंसर है यूदные विकल्प नंबर दो आपके हैं पर सही आंसर है विस्वद्दा नंद चरिता वली नामत जीवनी किसने लिखी है तो यह जो जीवनी लिखी है यह जीवनी किसने लिखी है तो आपके हैं पर सही आंसर होगा क्या होगा राइट आंसर यह जीवनी लिखी है माधाव पिरसाद मि यानि के विकल्प नमबर दो आपका यहां पर सही आंसर है अंगला question क्या पूँचा क्या है बीर अभी मन्यू नाटक किसका है बीर अभी मन्यू यह जो नाटक है किसका नाटक है तो आपका यहां पर सही आंसर होगा क्या होगा राइट आंसर बीर अभी मन्यू नाटक किसका है तो राधे स्याम कथा बाचक तो विकल्प नमबर दो विकल्प नमबर भी आपका राइट आंसर यहाँ पर है सबसे बड़ा आदमी की रचनाकार कौन है बल देव बंसी है भगबती चरन बर्मा है धो मिल या पंत है तो सबसे बड़ा आदमी यह जो इसकी रचनाकार आपसे पूचा है तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा भगबती चरन बर्मा तो विकल्प नमबर आपका यहाँ पर जो दो दिया गया है वह आपका राइट आंसर है भगबती चरन बर्मा अंगला question क्या है कासी में तुल्ची ने किस गुरूके पास रहकर विध्याद्ध किया तो कौंते भै गुरू जिनके पास रहकर इन्हों ने विध्याद्ध्यन किया है किस ने तुल्ची दास्ची नКак और सही आंसर मिकल्म नंबर एक आप यहाप पर सह सही आंसर है सेस सनातन आपका राइट आंसर है अंगला कॉस्चन है कासी में तुल्ची ने किस गुरू के पास रायकर जन किया ये कॉस्चन डबल हो गया सेस सनातन आपका राइट आंसर है अंगला कॉस्चन क्यों बढ़ते हैं तो अंगला कॉस्चिन क्या अच्छायवाद को अभी व्यंजनाबाद का विलायती संस करण किस आलू चेक ने माना है तो यह जो माना है किस ने माना है तो आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर सुकल इमुक्तिवोद या रामभिला से तो सुकल आपका है यहाँ पर आपका हैं पर सही आंसर है विद्यापती को जो रहसेवादी कभी माना है वह गिरिये सन्ने माना है तो विकल्प नमबर C आपका हैं पर राइट आंसर है अंगला कॉस्चन पूछा गया है प्राचिन पंडित और कभी किस की किरती है महाबीर पिरसाद दुबेदी या मादव पिरसाद मेसर बालमकुंद गप्त या भी होगी हरी तो आपका हैं पर सही आंसर है महाबीर पिरसाद दुबेदी यान की विकल्प नमबर एक आपका हैं पर सही आंसर है विकल्प नमबर एक जिनों ने बताया है उनका यहां पर सही आंसर है पिरसाद ने प्रुसकार कहानी का प्रिकासन कब वप्रिकासन इने पर रुसकार कहानी का प्रिकासन कब हुआ तो आपका यहां पर राइट आंसर होगा यहां पर क्या होगा राइट आंसर 1934, 36, 38 तो इसका जो प्रिकासन हुआ 1936 आपका यहां पर सही आंसर है अंगला question क्या पूँचा क्या है विद्यापती को सिंगा रसका सिद्ध बाग के कभी किस ने कहा है विद्यापती को तो क्या है इसका right answer तो आप कह यहाँ पर जो सही answer है आप कह यहाँ पर विकल्प नंबर राम बिला सर्मा या रामकुमार बर्मा हजारी पर साथ दोवेधी यानि कि विकल्प नंबर सी आप कह यहाँ पर right answer है हजारी पर साथ दोवेधी जनों ने बताया है उनका सही answer है तो इस परकार अपनी हाँ पर बहुत ही महत्तोपूर्ण question complete हुए क्या असा लगा है वीडियो कमेंट में आप जरू बताएं अगर आप चेनल पर पहली बार आ जाए हिन